Elite Study platform पर आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में डिस्कशन करेंगे हिमाचल प्रदेश में जो डीएलएड की परीक्षा होने जा रही है, इसमें यदि आपने अपना एप्लीकेशन फॉर्म भरा है तो आप किस तरह से तैयारी कर सकते हैं, आने वाले समय में आपको कहां-कहां पर रोज़गार मिल सकता है, किस तरह की ये परीक्षा होती है, कितने वर्ष की ये ट्रेनिंग होती है, ट्रेनिंग के बाद आपको कौन-कौन से परीक्षाएं क्वालिफाई करनी होती है। अंततः हम इस वीडियो में यह भी समझेंगे कि वर्तमान समय में डीएलएड के क्षेत्र में आ, किस तरह का करियर बनाया जा सकता है। लेकिन सबसे पहले आपको बता दें कि हिमाचल प्रदेश में पहले जेबीटी के नाम से परीक्षा जानी जाती थी, लेकिन इस जेबीटी का मतलब था जूनियर बेसिक टीचर्स। वर्तमान समय में इसका जो नामकरण किया गया है उसका नाम रखा गया है DElEd, diploma in elementary education. तो यहाँ पे हम आपको बताना चाहेंगे कि जो डीएलएड की परीक्षा होती है, इस परीक्षा का जो एंट्रेंस टेस्ट होता है, इसका आयोजन हिमाचल प्रदेश शिक्षा बोर्ड धर्मशाला के द्वारा किया जाता है। यह दो वर्षीय कोर्स रहता है। दो वर्ष के लिए आपको यहाँ पे देखिए बारह सरकारी जितने भी ज़िले हैं उनके हेडक्वार्टर्स में बारह शैक्षणिक संस्थान सरकार की तरफ से सरकारी खोले गए हैं। इसके अलावा कुछ कॉलेजेस को, निजी कॉलेजेस को भी मान्यता दी गई है, वे भी इसी एंट्रेंस भर्ती के आधार पर ही अपनी सीटें फिलअप करते हैं। तो कुल मिलाकर के यदि हम बात करें तो आप हिमाचल प्रदेश में डीएलएड यदि आपका अच्छा स्कोर रहता है रिटन टेस्ट में तो आप सरकारी संस्थानों से कर सकते हैं। यदि आपका स्कोर अच्छा नहीं रहता है तो आप निजी संस्थानों से भी कर सकते हैं। जो भी आपका सर्टिफिकेट होगा उसका जो मूल्य होगा वो बिल्कुल समानांतर होगा, बिल्कुल बराबर होगा, क्योंकि एक ही संस्थान के द्वारा इनको जो इनकी मान्यता है वो हिमाचल प्रदेश शिक्षा बोर्ड से ही संबंधित रहती है। लेकिन देखिए आप यदि अच्छे स्कोर करते हैं, गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन में जाते हैं, तो पहला फ़ायदा आपको ये होने वाला है कि आपकी फ़ीस वहाँ पे नामात्र की होती है, प्राइवेट में आपको फ़ीस देनी पड़ती है। दूसरा यदि आप देखेंगे तो सरकारी में देखिए आपको एक बहुत ही वेल एस्टेब्लिश इंफ्रास्ट्रक्चर मिलता है, फैकल्टीज़ मिलती है। निजी क्षेत्र में हो सकता है इसमें कुछ कमियां भी आपको देखने को मिले। तो अभी तो आपका यह प्रयास होना चाहिए कि आप अच्छे से मेहनत करें, कड़ी मेहनत करें और आप सरकारी संस्थानों में सीट लेकर के डीएलएड में अपना इनरोलमेंट करवाएं। अभी देखिए आज एक खबर भी एक प्रकाशित हुई है कि इस बार देखिए अभ्यर्थियों ने यहाँ पर इक्कीस हज़ार छः सौ सत्तावन आवेदन किए हैं। इसके पीछे का कारण क्या है? देखिए पिछले कुछ समय से आप देख रहे होंगे जेबीटी का जो केस है वो सुप्रीम कोर्ट तक पहुंच गया था। पहले क्या किया गया था, जो जेबीटी की भर्ती थी, जिसे अभी जैसे आपका डीएलएड करके आप आएंगे तो आप जेबीटी की भर्ती में सीधे आप अपनी एलिजिबिलिटी दे सकते हैं। पहले से पाँचवीं तक के बच्चों को पढ़ाने का आपको काम करना होगा।
तो पहले इसमें क्या कर दिया गया था, जिन अभ्यर्थियों ने बीएड किया हुआ है उन्हें भी जेबीटी अध्यापक बनने का मौका दिया जा रहा था, लेकिन जेबीटी के अभ्यर्थियों ने केस किया कि यह गलत है, इससे जो जेबीटी किए हुए अभ्यर्थी है उन्हें नौकरी नहीं मिल पाएगी। तो उनको देखिए अभी रोल बैक कर दिया गया है और वर्तमान समय में जो अभी डीएलएड करके जिन्होंने पहले जेबीटी किया हुआ है वे अभ्यर्थी ही इस परीक्षा के लिए एलिजिबल होते हैं। यही कारण है कि जब आपको किसी सेक्टर में करियर बनता हुआ दिखता है तो निश्चित तौर पर उसमें कैंडिडेट्स के जो आवेदन है उनकी संख्या भी बढ़ती है। तो आप देखिए अभी आपके पास एक बहुत ही गोल्डन अपॉर्चुनिटी है इस परीक्षा को क्वालिफाई करने के लिए। किसी भी परीक्षा को क्वालिफाई करने के लिए उसके प्रीवियस पेपर को आपको बार बार पढ़ना होता है, वहीं से आपको पता चलता है कि इस परीक्षा का पैटर्न क्या है, इसमें किस तरह के प्रश्न पूछे जा रहे हैं, कितने प्रश्न इसमें रिपीट किए जा रहे हैं। तो Elite Study टीम आप लोगों के लिए लेकर आई है डीएलएड की जो परीक्षा है आपकी, उसके जो कॉमन एंट्रेंस टेस्ट आपका होने वाला है उसके लिए एक बहुत ही बेहतरीन किताब है जिसमें आपको मिलती है सेवन ईयर्स के सॉल्वर्ड प्रीवियस पेपर। जब आप इन पेपर्स को पढ़ेंगे तो उसी के अनुरूप किस तरह का एक सिलेबस इसके लिए जो डिजाइन किया गया है उसकी अध्ययन सामग्री भी हमारी टीम आपको देती है, जिसमें सम्मिलित किया गया है जनरल अवेयरनेस है, न्यूमेरिकल एबिलिटी है, इंग्लिश और हिंदी है, जो आपका इस परीक्षा के लिए सिलेबस रहता है। तो ये किताब देखिए Elite Study टीम का फोर्थ या फिफ्थ एडिशन है, तो इसमें काफ़ी ज़्यादा सुधार भी किया गया है और काफ़ी उपयोगी किताब है। हर वर्ष इसमें से बहुत से प्रश्न पूछे जाते हैं, बहुत से अभ्यर्थियों का सिलेक्शन भी होता है। तो आप इस किताब को ट्राई कर सकते हैं अपने नज़दीकी शॉपकीपर या फिर Elite Study co dot in website से आप सीधे ऑर्डर कर सकते हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी इसका लिंक डाल दिया जाएगा, आप घर बैठे इस किताब को प्राप्त कर सकते हैं इंडियन पोस्टल सर्विसेज के माध्यम से। अब देखिए इस वीडियो के अंत में हम बात करेंगे कि आखिरकार डीएलएड करने के बाद आपको जॉब अपॉर्चुनिटीज़ कहाँ कहाँ मिलती है। देखिए सबसे बड़ा तो आपके पास करियर है। हिमाचल प्रदेश में बहुत बड़ा एक प्राइमरी स्कूलों का एक नेटवर्क फैला हुआ और बहुत से पद वहाँ पर खाली भी चल रहे हैं, तो आप वहाँ पर जा कर के अपना करियर बना सकते हैं। देखिए उसके लिए आपको अब क्या करना होगा, जैसे आपकी एडमिशन डीएलएड में हो जाती है, उसके बाद आपकी दो वर्षीय ट्रेनिंग होगी, उसमें आपको कुछ परीक्षाएँ भी क्वालिफाई करनी पड़ेगी। जब आपका ये कंप्लीट हो जाएगा तो उसके बाद आपको जेबीटी टेट देना होगा। हिमाचल प्रदेश शिक्षा बोर्ड धर्मशाला के द्वारा ही जेबीटी टेट की परीक्षा का आयोजन किया जाता है और आप जेबीटी टेट देने के बाद फिर आप एलिजिबल हो जाती है कमीशन में। तो उसके बाद आप कमीशन देंगे और कमीशन में यदि आपका अच्छा स्कोर रहता है तो आपको सीधी नौकरी मिलेगी हिमाचल प्रदेश शिक्षा, हिमाचल प्रदेश का जो एलिमेंट्री डिपार्टमेंट है उसी में आपकी नौकरी लगेगी और आप एक जेबीटी शिक्षक के रूप में अपना करियर शुरू कर सकते हैं।
इसके अलावा देखिए संभावनाएं कहाँ कहाँ पर है। जैसा कि हम काफ़ी लंबे समय से देख रहे हैं कि हिमाचल प्रदेश में जो प्री नर्सरी है, देखिए प्री नर्सरी जो शिक्षा की गतिविधियां हैं ये अभी समय की मांग भी बन चुका है। तो हिमाचल प्रदेश सरकार भी चाहती है कि जो प्री नर्सरी है वो स्ट्रांग हो। देखिए यदि प्री नर्सरी स्ट्रांग होगी तो उससे क्या होगा, जो प्राइमरी स्कूलों में बच्चों की स्ट्रेंथ कम हो रही है वो बढ़ना शुरू हो जाएगा। तो प्री नर्सरी के लिए भी संभावनाएं तलाशी जा रही है कि जो जेबीटी या डीएलएड से अभ्यर्थी आते हैं क्या उन्हीं के माध्यम से आगे प्री नर्सरी को भी कंटिन्यू किया जा सकता है इन्हीं शिक्षकों के माध्यम से। तो अभी देखिए इसके ऊपर कोई निर्णय नहीं आ पाया है, लेकिन आने वाले समय में जो अभ्यर्थी अभी इस डीएलएड के क्षेत्र में जा रहे हैं उनके लिए एक उम्मीद अभी जग सकती है। तो देखिए इसमें अच्छा करियर लग रहा है एट प्रेजेंट, लेकिन आप अच्छा सा स्कोर कीजिएगा, अच्छे से पढ़ के जाइएगा इस परीक्षा में, ताकि आपको किसी सरकारी संस्थान में मिल जाए। सरकारी संस्थानों में देखिए आपको अच्छे वेल ट्रेंड फैकल्टीज़ मिलेगी, लाइब्रेरीज़ की फैसिलिटी होगी, आप वहाँ पर बैठ के आसानी से कम्पिटिटिव एग्ज़ाम की जो रूपरेखा है उसे भी आप बना सकते हैं। तो आप आने वाले समय में इस परीक्षा के लिए अपनी तैयारी को और भी तेज़ कर दीजिएगा। Thank you very much.